तो आजकल टैंकों की मार कम है, आजकल मिसाइलें ज़्यादा चल रही हैं। तो मिसाइल जो है डिग्री और डिस्टेंस लेते हैं, कोई स्कूल पर गिर जाता है, कोई धार्मिक स्थल पर गिर जाता है, क्योंकि डिग्री या डिस्टेंस के गड़बड़ से ऐसा हो रहा है। नहीं तो ये हमारे यूएनओ में और जनेवा कॉन्फ्रेंस में ये हुआ था कि धार्मिक स्थल पर नहीं, स्कूलों पर नहीं बमबारी होगी, अस्पताल पर नहीं बमबारी होगी, लेकिन ये कर कि इनकी लड़ाई को रोकने के लिए जो ऐसा गलत काम करता है तो संयुक्त राष्ट्र कोर्ट में जो है दोनों देशों को पेश कर देना चाहिए और अपनी पावर के साथ लड़ाई को बंद करा देना चाहिए। ये उसके पास है पावर, हर देश की आर्मी जो है यूएनओ के पास है, वो चाहेगा तो अटैक करवा करके दोनों देशों को बंद करा सकता है और दोनों को कोर्ट का फैसला लेना पड़ेगा।
जी।
सबकी चाबी बाइडन के पास है, रूस के पास है, चीन के पास है, जो पांच महाशक्तियां देश हैं, इन अधिकार प्राप्त है जिनके पास, वो अगर चाहेंगे तो लड़ाई आज बंद हो जाए, लेकिन ये नहीं चाहेंगे क्योंकि ये खुद दो गुटों में बट गए हैं।
जी। इनके पास वीटो का अधिकार प्राप्त है।
हमारा हिंदुस्तान चाहता है उग्रवाद न हो, सब शांति से रहें।
हम्म।
अमेरिका चाहता है कि हमारा हथियार बिके, तो लड़ाई नहीं लगेगी तो, तो गरीब हो जाएगा। तो ये अमेरिका एक ऐसा देश है, बिजनेसमैन है, उसके यहाँ हर आदमी, हर देश के व्यापारी हैं वहाँ पर, तो वो अपना उल्लू सीधा करने के लिए एक दूसरे का सह दे करके लड़ाई में उतर रहा है।
युद्ध ब- काफी भीषण हो रहा है, लगभग उसमें 6000 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। अब जो ज़मीनी स्तर पे लड़ाई होने की तैयारी है, कहीं ना कहीं इजराइल सेना भी हमास का खात्मा करने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रही है और कहीं ना कहीं जो अमेरिका भी है उसने भी आ, अपने युद्धपोत भेज दिए हैं और उनके कहीं ना कहीं अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं जो बाइडन, वो भी आके नेतन्याहू से, इजराइल के प्रधानमंत्री से मिले थे। तो अब लड़ाई ज़मीनी स्तर पे होने वाली है। इस दौरान इस समय जो सेना होती है वो कैसे मूव करती है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे।
सेना तो हमेशा जब आदेश होता है यूएनओ का कि लड़ाई इस दिन और इस समय से होगी, तब सेना जो है चलती है।
जी। जी।
और सेना जब चलेगी लड़ाई के लिए, पैदल सेना अगर चलेगी तो ये ऐसे नहीं, ये टैंकों पर जाएंगे, क्योंकि ताकि रास्ते में कोई रुकावट हम न पड़ सके। और टैंक इस हालत से चलते हैं कि डब्लू के आकार का, क्योंकि ज़मीन का कोई हिस्सा उसका जो है खाली न रह जाए मार से।
तो क्योंकि डब्लू जब बनाकर चलेंगे तो ज़मीन का हर डिग्री हर डिस्टेंस जो है कवर होता जाएगा। और उसकी भी अगर सेना आ गई मान लीजिए, अगर नहीं मिली तब तो ये चढ़ते जाएंगे, उसकी भी आ गई तो भीषण युद्ध होगा ही। तो आजकल टैंकों की मार कम है, आजकल मिसाइलें ज़्यादा चल रही हैं। तो मिसाइल जो है डिग्री और डिस्टेंस लेते हैं, कोई स्कूल पर गिर जाता है, कोई धार्मिक स्थल पर गिर जाता है, क्योंकि डिग्री या डिस्टेंस के गड़बड़ से ऐसा हो रहा है। नहीं तो ये हमारे यूएनओ में और जनेवा कॉन्फ्रेंस में ये हुआ था कि धार्मिक स्थल पर नहीं, स्कूलों पर नहीं बमबारी होगी, अस्पताल पर नहीं बमबारी होगी, लेकिन ये कर रहे हैं।
कहीं ना कहीं जो यूएनओ में जो समझौता हुआ था कि जो हॉस्पिटल हैं, स्कूल हैं, जो आम नागरिक हैं, उनके ऊपर निशाना नहीं बनाया जाएगा, लेकिन जो इजराइल कर रहा आम नागरिकों को कहीं ना कहीं निशाना बना रहा, हॉस्पिटलों पे बमबारी हो रही, धार्मिक स्थलों को लगातार निशाना बनाया जा रहा है।
निशान नहीं बनाना,
इस दौरान कहीं ना कहीं यूएनओ में जो समझौता हुआ था कि मतलब जो कानून बना था उसका उल्लंघन हो रहा है।
उल्लंघन हो रहा है, उल्लंघन हो रहा है उसका।
जी।
दोनों देश उल्लंघन कर रहे हैं, इजराइल भी और वो भी, दोनों देश उल्लंघन कर रहे हैं। ये बोला ना मैं, इसलिए उल्लंघन हो रहा है कि उनकी डिग्री और डिस्टेंस में फ़र्क है। जैसे मान लीजिए हम ये सोचते हैं कि हमास जो है, हमास का मिलिट्री कैंप 250 डिग्री पर मान लीजिए, लेकिन वो डिग्री सही सेट नहीं होने के बाद में हो सकता है नक्शे की गड़बड़ी हो या कुछ हो, वो बम जा करके पैंतालीस पर गिरेगा, तो हो सकता है कि पैंतालीस पर स्कूल हो तो स्कूल जाएगा ही।
जी।
यही बात है, सबका डिग्री और डिस्टेंस की कमी से ऐसा हो रहा है, नहीं तो यूएनओ आज भी सख्त है उसके ऊपर। कि
तो कहीं ना कहीं अब जो वहाँ पे फ़िलिस्तीन है, वहाँ पे हॉस्पिटल है, जो ऐसे मूलभूत सुविधाएं हैं, वो लोग पानी से वंचित है, जो हॉस्पिटलों में इलाज चल रहा है वहाँ ईंधन ना होने के कारण मरीज तड़प तड़प के मर रहे हैं। तो ऐसे में यूएनओ को क्या पावर है और यूएनओ इस संबंध में क्या कार्रवाई कर सकता है?
अब यूएनओ को चाहिए कि इनकी लड़ाई को रोकने के लिए जो ऐसा गलत काम करता है तो संयुक्त राष्ट्र कोर्ट में जो है दोनों देशों को पेश कर देना चाहिए और अपनी पावर के साथ लड़ाई को बंद करा देना चाहिए। ये उसके पास है पावर, हर देश की आर्मी जो है यूएनओ के पास है।
जी।
वो चाहेगा तो अटैक करवा करके दोनों देशों को बंद करा सकता है और दोनों को कोर्ट का फैसला लेना पड़ेगा।
और कहीं ना कहीं जो अमेरिका है और इजराइल के लोगों को हमास ने बंधक बना के रखा हुआ है, तो कहीं ना कहीं अमेरिका के भी पास भी एक सवालिया निशान अमेरिका के ऊपर भी उठ रहा कि अमेरिका के प्रधानमंत्री जो बाइडन इतने पावरफुल माने जाते हैं और इजराइल की सुरक्षा कहीं ना कहीं अचूक होती है।
रखा।
इजराइल मानता है कि मोसाद जो है उनकी जो यूनिट है काफ़ी सक्रिय है और कहीं ना कहीं कोई भी देश अगर हमला करता है इजराइल के ऊपर तो उसके खिलाफ जवाबी जवाबी कार्रवाई में आयरन डोम उसे मार के नष्ट रॉकेट दागा जा रहा है गाजा से इजराइल में, तो कहीं ना कहीं आयरन डोम उसे निष्क्रिय कर देता है।
जो भी
लेकिन जो सात तारीख को यह घटना हुई उसके बाद पाँच हज़ार रॉकेट एक साथ दागे गए, जिसमें आयरन डोम सभी रॉकेटों को निष्क्रिय करने में असफल रहा। कुछ रॉकेट जाके रिहायशी इलाकों में गिरे, वहाँ पे कई लोगों की मौत हो गई। तो जो रॉकेट अब लोग दाग रहे हैं, पहले की जो लड़ाई होती थी वो ज़मीनी स्तर पे कैसे लड़ी जाती थी?
पहले की लड़ाई ज़मीन पर हमेशा पैदल सेना रहती थी और उनको जब ये एम बना लेते हैं कि हमको दस किलोमीटर ज़मीन लेना है दुश्मन की, तो उनको दस किलोमीटर पैदल सेना तो चलेगी ही, चाहे दौड़ कर चले चाहे जैसे भी चले। पीछे जो है आर्टलरी तोपखाना लगा हुआ रहता है, अगर कहीं रुकावट पड़ेगी पैदल सेना को तो आर्टलरी को आदेश देगा कि हमको रुकावट पड़ रही है आगे बढ़ने में, तो आर्टलरी जो है अनाधुन बम मारेगी आगे, राख कर देगी, फिर बोलेगी तुम लोग एडवांस करो, क्योंकि बिना पैदल सेना का कुछ हो नहीं सकता है।
जैसे अभी गाज़ा पट्टी में ऑपरेशन चलाने की बात की जा रही है ज़मीनी स्तर पे, जैसे जो हमास है फ़िलिस्तीन, उसके अगल बगल जो इलाके हैं इजराइल के सारे टैंक आके इकट्ठा हो गए वहाँ। अब ज़मीनी जो लड़ाई है बहुत ही जल्द अब शुरू होने वाली है, ऐसा जो मीडिया के लोगों के द्वारा जो ज़मीनी स्तर पर वहाँ कवरेज कर रहे हैं उनका कहना है कि बहुत जल्द ज़मीनी लड़ाई शुरू होने है। जब ज़मीनी लड़ाई शुरू होगी तो उस दौरान टैंक कैसे चलेगा?
टैंक चले,
टैंक के डब्लू शेप में चलेगा?
डब्लू शेप में चलेगा, हर आदमी का डब्लू शेप चलता है।
चलेगा।
लड़ाई का तरीका कुछ सब किसी का अलग अलग नहीं है, सब एक ही बराबर है लड़ाई का तरीका।
जी।
अच्छा, दूसरी बात ये बाइडेन जो है, देखिए लड़ाई जो है सबकी चाबी बाइडेन के पास है, रूस के पास है, चीन के पास है, जो पांच महाशक्तियां देश हैं, इन अधिकार प्राप्त है जिनके पास, वो अगर चाहेंगे तो लड़ाई आज बंद हो जाए, लेकिन ये नहीं चाहेंगे क्योंकि ये खुद दो गुटों में बट गए हैं।
जी। जी। इनके पास वीटो का अधिकार प्राप्त है।
हमारा हिंदुस्तान चाहता है उग्रवाद न हो, सब शांति से रहें।
हम्म।
अमेरिका चाहता है कि हमारा हथियार बिके, तो लड़ाई नहीं लगेगी तो तो गरीब हो जाएगा। तो ये अमेरिका एक ऐसा देश है, बिजनेसमैन है, उसके यहाँ हर आदमी, हर देश के व्यापारी हैं वहाँ पर, तो वो अपना उल्लू सीधा करने के लिए एक दूसरे का सह दे करके लड़ाई में उतर रहा है। नहीं तो पावर उनके पास है, बिट्टो लगा दें तो कोई हिलेगा नहीं। इजराइल एक छोटा सा ही देश है और उसकी अमेरिका के सह पर चल रहा है, और बिट्टो लगाएंगे तो कैसे लगाएं, क्योंकि चीन और रूस एक साथ, अमेरिका एक साथ, तो यही बात है, इसीलिए लड़ाई का बैन नहीं लग सकता और तहस नहस होकर ही रहेगा।
तो कहीं न कहीं जो अभी रशिया और अ, यूक्रेन में भी युद्ध चल रहा है, ज़मीनी स्तर पर लड़ाई चल रही है, वहाँ भी लगभग स- साल भर से अधिक हो गया है लड़ाई चल। ऐसी लड़ाइयों का अंत जल्दी नहीं हो पाता है, तो वो सोचते हैं कि हम अगर डाउन होंगे तो हमारी बेइज्जती होगी।
नहीं हो।
तो कहीं न कहीं पॉलिटिकल एक प्रेशर भी होता है अ, देश की जनता का भी कि आप झुक रहे हैं। जैसे रशिया के अगर अ, वहाँ पे कहे कि हम नहीं अ, लड़ेंगे, सीज़ फायर हो जाए, तो उस दौरान एक कहीं न कहीं आम जनता का भी दबाव रहता है कि हमारा प्रधानमंत्री कमज़ोर है।
जो व्लादिमीर पुतिन है, ये बड़े दिमागदार आदमी है, ये बात नहीं है, और ये सर्कस में काम किया हुआ है, ये शेर से लड़ता है।
जी। जी।
उसको मालूम है कि जेलेंस्की जो है जब चाहूँ तब मैं ले लूँगा, और बर्बाद तो कर दिया, हालांकि ये भी बर्बाद हुआ है, लेकिन इसको चीन सह दे रहा है और उसको जो है आ, अमेरिका सह दे रहा है, इसीलिए दोनों डटे हुए हैं।
हुँ। अमेरिका।
क्षेत्र है बहुत बड़ा, बहुत बड़ा है क्षेत्र। अरे सोवियत संघ था पहले, रूस का ही हिस्सा है यूक्रेन, दूसरी जगह से नहीं है।
जी।
तो हमारा आदमी हमारे साथ रहे चाहे कितनी भी दुश्मनी हो। अब बताइए ये नाटो के साथ जब मिल जाएगा यूक्रेन, तो जब चाहेगा तब नाटो जो है रूस पर चढ़ाई कर देगा।
जी। जी।
इसीलिए वो नहीं चाहता कि यूक्रेन जो है नाटो से मिले।
मिले। तो यही सब मामला है दोस्तों, जो ज़मीनी स्तर की अब लड़ाई आप देख रहे थे गाज़ा और फ़िलिस्तीन। गाज़ा एक देश है जहाँ पे फ़िलिस्तीन गाज़ा एक संगठन है और फ़िलिस्तीन एक देश है। जो लड़ाई चल रही है इजराइल और हमास के बीच, बहुत काफ़ी भीषण युद्ध हो रहा है और वहाँ पे आम नागरिक भी कहीं ना कहीं अब मारे जा रहे हैं और हॉस्पिटल को निशाना बनाया जा रहा है। तो आज हमारे बीच पूर्व सैनिक थे जो भारत के थे, कि इन्होंने 1965 की लड़ाई, 1971 की लड़ाई में कहीं ना कहीं पाकिस्तान के छक्के छुड़ा दिए। ऐसे जाबाज़ सिपाही से हमने मिलाया और जानने की कोशिश कर रहे थे कि सेना जब युद्ध के मैदान में जाती है उस दौरान युद्ध कैसे लड़ती है। तो जब युद्ध के मैदान में सेना रहती है उस दौरान कैसे बातचीत होती रहती है?
बातचीत वहाँ पर जो है कोई नहीं है, सबका वायरलेस सेट रहता है, सबके पास वायरलेस सेट हर गाड़ियों में फिट रहता है।
जी। जी।
एक जगह से कमांडर जो है आदेश देता है और सारे उसी पर काम करेंगे।
जी।
अगर जो भी कमांडर का आदेश मिल गया कि 10 किलोमीटर जमीन लेना है तो मर जर करके ही लेना है, क्योंकि नहीं लोगे तो इधर से मारे जाओगे और ले लोगे तो आपकी शाबाशी होगी। तो कमांडर जो है एक कमांडर होगा, किसी भी घर का मालिक अगर एक होता है तो घर वो अच्छा चलता है, अगर उसमें खिंचाव पैदा होगा तो अच्छा नहीं।
जैसे ग्राउंड ऑपरेशन होने की बात की जा रही है, जो गाज़ा में ग्राउंड ऑपरेशन के लिए सेना तैयार है, तो अगर ग्राउंड ऑपरेशन करेगी तो कैसे सेना करेगी?
ग्राउंड ऑपरेशन वो देखिए, कोई भी लड़ाई है हमेशा रात को होती है।
हाँ।
आगे पेट्रोलिंग होगी, पेट्रोलिंग वाले हमेशा ये बोलेंगे कि हाँ यहाँ पर कुछ आदमी है, तो वहाँ पर जो है ग्रुप पहुँचेगा और उसको कैद करेगा। छोटे छोटे टुकड़ियों में रात को चलते हैं, बड़ी टुकड़ी में नहीं चलेंगे रात को, दिन को बड़ी टुकड़ी में चलेंगे।
अच्छा।
छोटी टुकड़ी, क्योंकि पेट्रोलिंग करना है उनको, जासूस, क्योंकि वो भी तो तुम्हारे जैसा छिपा होगा, तो इसलिए छोटी छोटी टुकड़ियों में चलते हैं और एडवांस होते हुए और नज़दीक नज़दीक रहते हैं।
हम्म।
कोई ऐसी बात नहीं है कि नहीं आ, बहुत दूर है, अगर हम आफत में पड़ जाएं तो वो मदद नहीं करेगा, हमको गोला बारूद भी तुरंत मिलता जाएगा।
जी। तो दोस्तों, जो इजराइल और हमास के बीच युद्ध चल रहा था उसके बारे में हमने बताया।